हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में कतर से जुड़ी कुछ लेटेस्ट अपडेट का आपके साथ शेयर करेंगे। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़े इससे पहले आप लोगों से छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर आप कतर से जुड़ी हर तरह की अपडेट पाना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। अगर आपके किसी भी तरह के सवाल हो तो इस वीडियो के नीचे कमेंट कीजिए, इंशाअल्लाह आने वाले वीडियो में आपके सवाल को शामिल करेंगे। चलिए पहले खबर की ओर बढ़ते हैं। तो कतर के मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर के द्वारा एक नया एप्लीकेशन लॉन्च किया गया है। एक नया एप्लीकेशन के बारे में बताया गया है जिस एप्लीकेशन का नाम सूम एप्लीकेशन है। आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं S double O U M sooum. इस एप्लीकेशन की मदद से कतर के अंदर जो जो सामान की बोली लगती है, जैसे स्पेशल नंबर प्लेट हो गया, गाड़ी की बोली लगती है, नाव की बोली लगती है, मिशनरी सामान की बोली लगती हैं, इसके अलावा और भी जो सामान होते हैं उन सब की बोली लगती है। तो इस एप्लीकेशन की मदद से उन सभी बोली में आप शामिल हो सकते हैं, नीलामी में आप शामिल हो सकते हैं।
उस
इस एप्लीकेशन में लॉगिन करने के लिए जो आपके मित्राष्टू का पासवर्ड है या Qatar ID नंबर है उनसे ही लॉगिन कर सकते हैं।
हैं।
दूसरी अपडेट की बात कर लेते हैं। Qatar Airways के द्वारा कहा गया है कि अकबर अल बकर जो Qatar Airways के पहले सीईओ थे, इन्होंने 27 साल Qatar Airways के सीईओ के तौर पे काम किया। अब इनके जगह पर बदर मोहम्मद अलमीर को नया सीईओ मुकर्रर किया गया है Qatar Airways ग्रुप के द्वारा। आज है 25 अक्टूबर। 25 अक्टूबर को कतर के कुछ एरिया में बारिश हुआ है। अभी आप स्क्रीन के ऊपर में वीडियो देख सकते हैं। यह वीडियो रोजत राशिद का है। इसके अलावा मैकेनिक्स एरिया में भी बारिश हुआ है और सलवा रोड पे भी बारिश देखने को मिला है। दोस्तों, अगर आप लोगों के एरिया में बारिश हुआ है तो आप लोग ज़रूर कमेंट करके बताइए।
तो मेरे वीडियो रिकॉर्ड करते वक्त ही कुछ अपडेट आए हैं जिसमें आपको बताते चले, कतर के क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन डिपार्टमेंट के द्वारा कहा गया है एक शख्स को सक्सेसफुली गिरफ्तार कर लिया गया है जिसका जो नेशनलिटी है एशियन देश से ताल्लुक़ रखने वाला है। अभी आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं, इसके हुलिये से लगता है शायद ये पाकिस्तानी है, पर यह एशिया के देश से ही ताल्लुक़ रखने वाला है। हो सकता है इंडियन भी हो, बांग्लादेश का भी हो, पर यह एशिया के देश से ताल्लुक़ रखने वाला है।
यह आदमी कतर के अंदर जाली डॉक्यूमेंट बनाने का काम करता था, जिसमें अगर आपके पास में Qatar ID नहीं है तो जाली Qatar ID बना देता था। अगर आपके पास में रेंट पे रहते हैं तो उसका पेपर नहीं है तो वह पेपर कॉन्ट्रैक्ट पेपर होता है जो रेंट का, वह बना देता था। आपके पास में अगर बैंक अकाउंट नहीं है तो बैंक अकाउंट का स्टेटमेंट बना देता था। सैलरी सर्टिफिकेट चाहिए जाली तो यह आदमी बना देता था। इस आदमी के पास से टोटल चौंसठ स्टम्प बरामद हुए हैं। जो स्टम्प लगाया जाता है वह स्टम्प इसके पास से चौंसठ बरामद हुआ है।
कतर के अंदर ऐसा करने वाले लोगों का यही हाल होता है।
और इस आदमी को साइबर क्राइम के पास में भेज दिया गया है ताकि आगे की कार्रवाई की जाए। यह आदमी मोटा पैसा कमाया होगा क्योंकि सभी लोग चाहते हैं अपने फैमिली को कतर लेके आने के लिए फैमिली विजिट वीज़ा पे।
फैमिली विजिट वीज़ा पे लाने के लिए आपको जो रिक्वायरमेंट होता है वह पूरा करना होता है।
जिस
इस रिक्वायरमेंट को आप पूरा नहीं कर पाते थे, इस आदमी की मदद से वह सारे रिक्वायरमेंट आप पूरा कर सकते थे, जैसे बैंक का स्टेटमेंट हो गया, सैलरी सर्टिफिकेट हो गया।
यह
यह रिक्वायरमेंट पूरा करवा करके लोगों के जो फैमिली वीज़ा है वह इशू करवाता था, क्योंकि इसके पास में चौंसठ जाली स्टम्प बरामद हुआ है। दोस्तों, आपको ऐसे धोखाधड़ी करने वाले लोगों की मदद नहीं लेना चाहिए। आपके जो रिक्वायरमेंट है उसको जेन्युइन पूरा करना चाहिए, डुप्लीकेट या नकली के चक्कर में आपको नहीं पड़ना है। इस वीडियो को ज़रूर शेयर कर दें। मिलते हैं हम किसी और वीडियो के साथ में। वीडियो देखने के लिए आप सभी दोस्तों का तहे दिल से शुक्रिया।